इसे जो लोग बैठें वो कहाँ दो कि मंडी खतम हो जाएगी इसलिए हम किसानों के साथ इसलिए खड़ें यह बदमास कठे हो एंपनी राजनीती के लिए आज वह आ रहा आज वह आ रहा यह तो सब हम मौधी सरकार खिलाप एंपना और मनोरलाल कंटर खिलाप है यह तो आओं आम आधम कार्ड देश बात करें अपना कि आर्फाव खातर को अठा और तू साथ़ीगा कार्ड है तू इस श्यार्टर बात करें आम इनसे खिलाप हैं और आमारे यहां का जितना भी लोकल किसाने इसको रोजाना तो लोग गालियां देते हैं कि हमारा बॉटर सील कर दिया गंद की फला दी लिकरना बंद कर दिया पैशंट नहीं जा पते बच्चे नहीं जा पते इसलिए इन से दुखी है लोग यह जरीवाल नहीं चाहता है कि के इंदर में जो है बीजेपी शरकार हो यह नी बनना चाहता चोड़ है बड़ी आदमी नहीं है इसको और तुस खात मर मोणता दिल्ली में किसानों को दर्जा दे दे वह यह हैं इसने आज तक भी दिल्ली के किसानों को किसानृ मन्तें किसान नहीं और Algarta नहीं और ये जो है महां दरजा सीला दिख्ष्टिक ने खतम किया था और वो आज बर करार चल जा अगर इसे किसानों से मोह है तो किसानों को दिल्ली के अंदर किसानी का दरजा दे अगर किसान इतेशी हैं तो किसानों के अगर बेटे मरते तो महां उन्हें जाना चाहिए तो किसान के बैटेंगे निये तो बदमासों के बैटेंगे जिनके घर पर परियंगा गई जो पुलिस को मारता है अपने परसासन के ओपर हमला करता है टेक्टल सड़ाता है वो किसान नहीं है दूसरी बात केजरी वाल जो उनका दम बढ़ता है यह गंदे उगरवादियों का जैसे बनाने वाले लोग है मजदूरि करने वाले यह किषान नहीं पड़ेवाँ अर जो एग किसान नेता क है किषान झाया यह तो बहुत गटिया किशम का आत्मी है यह तो बहुत बेकार ना मिस्तिकैट को नेता मांनते इसका बाप बीन का यह बढ़ता यह बया जैन वहीं है ल के बात करें इनकी कोई नहीं है कि पूरी बढ़िया परिस्ताव पास हो गया और बहुत अच्छा रहेगा और हम मैंत करका कमांगे अर तो हमें कुछ ना कुछ ना कुछ दूल में यह जो लोग बैठें वो कहरें कि मंडी खतम हो जाएगी इसलिए हम किसानों के साथ इसलिए खड़ें यह बदमासी नागामत पर यह बदमास कठे हों है funding कैसे मिलेगी ने वो कहारें जो फसल की MSP है वो तक नहीं मिलती है किसानों के साथ हर्याना किसा हाँ उख़त कुछ बढ़िया मिल कोई काम गठिया ने हो रहा बढ़िया मिल रहा कि मतलब अपनी राज नीटि के लिए यह सब आज भू हा रहा आज भू आरहा तो सब सब्स को धी गिराने कि वह पंड़ा और मनोरลाल के खतर के खिलाफ है यह तो आँ एमारा सैदिगाकार दें बात करें अब के बात कर रहे अट्याकर तुछ सर्कार का बड़ा मसला आई तो जब अब यह तो ऑड़ाष्टरी कलाकार रहें अब इस पें तेक पड़ी करने लगएं जो जो किसान या इस तरीका का अंदूलन्द कर रहे हैं आपको क्या लग रहा है यह जो कलाकार है ना जो बाहर की नर्थ तकी जो फंडिंग का पैसा बेज रही है राहूलू उनके पास ही गया था पंदरा दिन पर ताक आया यह तो जाला कुंडा है और उसके साथ साथ जो एक प किसान दिल्दी के चोंगर देगा अर्याने का वह इन से सब टोटली खिलाब है यह जो यहां के पड़े हैं इन को रोजाना तो लोग गालियां देते हैं कि हमारा बोडर सील कर दिया कंद की फला दी लिकरना बंद कर दिया पैसंट नहीं जा पते बच्चे नहीं जा पते इ विकल करके डिली सरकार ने दिल्ली पुलिस को कुछ बसे मुहिया तर नो वेजरीवाल नहीं चाहता है कि इंदर में बीजेपी शरकार हो, ये परदान मंतरी बनना चाहता है जो हो रहे हैं बड़ी आदमी नहीं है ये इसको हम यह कहते हैं गया तू सीम बन गया दोक्खे से अब तू जो है ताड़ मार दिल्ली में अगर यू किसानों को मानता तो दि इस पॉप है यही कुझारीशे इससरे इसने आज तक भी दिल्ली के किसानों को किसान नहीं मनने हैं धर किसान모न को और वह औरो आज बर करार किसानों से मिलते थे जाके किसानों से की बाते करते थे लेकिन अब समय आ गया है कि किसानों से मिलते हैं मनी शुषोदिया से मिलने और बड़े बड़े नेताओं से मिलने उनसे पैसा मिलता है उसको फंडिंग का किसानों से पैसा थोड़ा ही मिलेगा किसानों की तो सुक्की तर्फ यार ले उसको फंडिंग का पैसे मिलता है उन लोगों से उचे से पास जाते हैं कंसे कौन असे कर रहा है जो विपक्षी पार्टियां वह से संदिक आरे विदेशाथ से हा रही है और यह पोजिशन की पार्टियां इनके घरूँ आरी मोधि ने विदेशों वाले जो अब यह साले अपने आप लगे हैं उखाने जो पैसा दे तो हमनी दिया अगर दे इनको पैसा और ना इन्हें यहां का लोकल आदमी देगा यह बिकारियों की तरह भीक मांगते आंडरें पैसे कि अब अब यह तस-पांच इन में भूखे मरते अपने आप इना बाग जेंगे सर आपके छेत्र में इंटरनेट चल ला या नहीं चल रहा है लगबग कितने दिन हो गया है 15-20 तारीक के बाद से लगबग नी चल आम वैक्तिन ना तो बच्चे स्कूल जा पा रहे हैं ऑनलाइन क्लास नी चल रही बच्चों की पहले क्लास चल रही थी ऑनलाइन ना वो च तीन गंटे में गाड़ी जागे लगी हमारा परदान था मनोली का उसको अचानक दरद हो गया उसको लेगा बाज्य उसको रास्ते में इदम तोड़ना पड़ गया वो जाम में फश्गी गाड़ी पोची नहीं और डाक्टरों से वो जाद दजादे पच्चिस फुट दू पूर रह रहा था पोच लेगे बढ़ गे थे अस पर अगर यह लोग नहीं बैठे होते तो आज उनकी जान बच जाती वो खाली आत्य गंटे का रास्ता था इसमें तीन गंटे लगे अगर जो यह बैठे नहीं होते तो उसकी जान बच जाती मतल सर काफी समस्याइं है से कम भी 400-500 आदमी कठा हो जाता और एक पंचात रखी थी वहां सेरसे गाओं में पंचात होक है और कई हजार आदमियों की चड़ायों होनी थी वह परसासन ने रोक दी तो जैसा कि आपने देखा जो यहां के आम निवासी हैं जो लोकल निवासी हैं वो कितने परिशान है वो कह रहे हैं कि यदि एम्बूलेंस को आना होता है तो एम्बूलेंस भी नहीं आपाती है अब खेर देखना यह है कि सरकार किस तरीके से जो 70 दून से यह लोग बैठें प्रदर्शनकारी बैठें उन्हें कैसे अटाती है बाकी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत कि प्रदेबं का बढ करे मैं अवा शेप खेली नहीं चुोंगं करें बाकश वीडि़ोふ cuando इंवा वी नहीं से यह वे प्रदक बदून को प्लीकार को सावेर देखने के बाक बाका यह है